रोज का नाश्ता हेल्दी और टेस्टी भी हो सकता है। मैंने आधा कप मूंग दाल को तीन से चार घंटे के लिए भिगो दिया था। थोड़ी सी अदरक और हरी मिर्च डालकर मैं इसको पीस लूँगी। पीसने के लिए पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। मैं इसमें डाल रही हूँ वेजीज, जिसमें मैंने डाला है एक प्याज, एक गाजर बारीक कटे हुए, हरी मिर्ची और हरा धनिया। मसालों में मैंने सिर्फ डाला है नमक और लाल मिर्च। आप अगर अपनी पसंद की कुछ और वेजीज डालना चाहें तो डाल सकते हैं। मैंने इसको मिक्स किया है। पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। मैंने लिया है सौ ग्राम पनीर। मैंने हाथों से इसको क्रश कर लिया है। नमक, काली मिर्ची, हरा धनिया और आधा प्याज डालकर साथ में चाट मसाले का चटका लगाकर मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। ये दोनों चीज़ें हमारी बनकर तैयार हैं। अब मैं इस मूंग दाल के बैटर में आधा चम्मच सोडा डाल के आधे नींबू का रस डाल रही हूँ। आप इन दोनों के बदले इनो भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने अप्पे पैन को गरम करने रखा है, जिसको मैं थोड़े से घी के साथ ग्रीस कर रही हूँ। गरम होने पर मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच दाल का बैटर और थोड़ा सा फैलाकर उसमें कैविटी बना लूँगी। इस कैविटी में हमें फिल करनी है जो हमने पनीर का मसाला बनाया है ना, बस थोड़ा थोड़ा सा पनीर का मसाला इनमें डालकर ऊपर से हम वापस से दाल का बैटर डाल देंगे, कवर कर लेंगे पनीर की फिलिंग को। ये अप्पे नॉट ओनली डिलीशियस हैं, बल्कि इनमें मूंग दाल और पनीर के हेल्थ बेनिफिट्स भी होते हैं। इससे आपका breakfast not just tasty but also nutritious होगा। ट्राई कीजिए और देखिए कैसे ये आपके दिन को और भी स्पेशल बनाते हैं। ढककर पाँच मिनट मैंने पका लिया है। हल्का सा घी लगाकर मैं इन सबको पलट कर पाँच मिनट वापस से ढककर पका लूँगी। मूंग दाल और मलाई पनीर का मेल मिला के ये छोटे स्नैक्स आपके नाश्ते को और भी लजीज बना देंगे। आप भी मेरी तरह अपने नाश्ते को एक नया अंदाज दीजिए। दोनों तरफ से हमारे अप्पे अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इनको गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अरे वाह, यम्मी!